हेलो दोस्तों, मैं Vinay Kumar आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं यूपीएससी परीक्षा ऑनलाइन क्लासेस में। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं Mahendra Singh Dhoni के बारे में। दोस्तों ये कोई सब्जेक्ट नहीं है, ये मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आज इस वीडियो में हम बात ही करेंगे Mahendra Singh Dhoni के बारे में, क्योंकि देखिए भारत के सबसे पसंदीदा और सबसे जो मतलब सफल कप्तान थे उनमें से एक हैं Mahendra Singh Dhoni और सबसे अभी तक के तो फ़िलहाल सबसे सफल ही कप्तान माने जाते हैं, क्योंकि इन्होंने बहुत सारी जो कामयाबी हासिल की है क्रिकेट के मैदान में वो कम ही हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले देखिए बात करते हैं Mahendra Singh Dhoni की। Mahendra Singh Dhoni को देखिए captain cool यहाँ पर उपाधि दी गई है और सबसे लोकप्रिय इनकी उपाधि है। इस वीडियो में हम बात करेंगे Mahendra Singh Dhoni के करियर के बारे में, उनके करियर में उन्होंने कितने रन बनाए और क्या-क्या दिलचस्प बातें थी उनकी करियर से रिलेटेड। आइए इस वीडियो में देखते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। ठीक है, Mahendra Singh Dhoni के ऊपर मैंने वीडियो बनाई है, बहुत ही सफल कप्तान थे और मेरे भी बहुत ही ज़्यादा फेवरेट हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पर Mahendra Singh Dhoni के बारे में। Mahendra Singh Dhoni को देखिए, एक तो इनका नाम MS dhoni कहते हैं, शॉर्ट फॉर्म में सब लोग इनको क्या इनको क्या कहते हैं, MS dhoni। और इनका जो पूरा नाम क्या है, Mahendra Singh Dhoni है। साथ ही साथ इनको लेफ्टिनेंट कर्नल की उपाधि भी दी गई है, मतलब एक पद दिया गया है सेना में लेफ्टिनेंट कर्नल का, तो इसलिए हम इनको क्या कहेंगे, लेफ्टिनेंट कर्नल Mahendra Singh Dhoni भी कहेंगे। यह एक राजपूत परिवार में जन्मे थे और इनको पद्म भूषण, साथ ही साथ पद्मश्री और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। तो देखिए इनको कई सारे पुरस्कार दिए गए थे और 2009 में ही इनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित कर दिया गया था। इनका जन्म 7 जुलाई 1981 को हुआ था और इस वक्त ये उनतालीस वर्ष की आयु के हैं जब इन्होंने क्या लिया है, Retirement लिया है। साथ ही साथ अगर हम इसके स्थान की बात करें तो रांची में इनका जन्म हुआ है, रांची के रहने वाले हैं। झारखंड का ये क्या है, राजधानी, रांची झारखंड की राजधानी है। यहाँ पर इनका क्या हुआ है, जन्म हुआ है। आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं हम इनकी उपाधि की। उपाधि कहें या उपनाम कहें, बात एक ही है। तो देखिए सबसे पहले तो इनको Mahi कहा जाता था, बहुत लोग इनको Mahi के नाम से मतलब पुकारते हैं। और MSD ये भी इनका एक नाम है, MSD, Mahendra Singh Dhoni को शॉर्ट में कर दिया है MSD। MS, MS भी एक मतलब इनका एक उपनाम है। और सबसे जो मतलब लोकप्रिय उपाधि या उपनाम कहें तो captain cool, captain cool के नाम से जाने जाते हैं MSD या MS dhoni.
सबसे लोकप्रिय, मतलब आप इसको बिल्कुल याद कराने की ज़रूरत ही नहीं है, आपको खुद पता होगा एम एस डी कौन है या captain cool कौन है, तो Mahendra Singh Dhoni. इनको captain cool इसलिए कहा जाता था कि बहुत ही मतलब सिचुएशन ख़राब होती थी क्रिकेट के मैदान की, और उसके बावजूद भी ये बंदे ऐसे थे, मतलब ये बंदे ऐसे हैं कि मैं क्या बोलूँ, मतलब मैं क्या बोलूँ कि ये मतलब पूरी सिचुएशन को ही पलट देते थे, बिल्कुल शांत स्वभाव से खेलते खेलते मैच जिता देते थे। तो इसीलिए इनको क्या करते हैं, captain cool की उपाधि दी गई। टेस्ट क्रिकेट की अगर हम बात करें तो देखिए टेस्ट क्रिकेट में इन्होंने पदार्पण किया था कैप नंबर दो सौ इक्यावन से, कैप नंबर दो सौ इक्यावन से पदार्पण किया और 2 दिसंबर 2004 को इन्होंने अपना पहला टेस्ट खेला। 2 दिसंबर 2004 को इन्होंने अपना पहला टेस्ट खेला और किस टीम के खिलाफ है, श्रीलंका के खिलाफ खेला है। अंतिम टेस्ट मैच इन्होंने खेला है 26 दिसंबर 2014 को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। 26 दिसंबर 2014 को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इन्होंने अपना अंतिम टेस्ट मैच खेला। इन्होंने अभी तक के कुल 90 टेस्ट मैच खेले थे, मतलब इस मैच 26 दिसंबर वाले मैच से पहले पहले 90 टेस्ट मैच खेले, जिसमें इन्होंने 4876 रन बनाए। इसमें 6 शतक शामिल हैं और 33 अर्धशतक शामिल हैं। इनका उच्च स्कोर टेस्ट क्रिकेट में 224 रन का रहा है। कितना रहा है? 224 रन का। अब यहाँ पर आगे हम बात करें तो देखिए यहाँ पर इन्होंने कितने कैच पकड़े। कैच इन्होंने पकड़े हैं 256 और स्टाम्प लिए हैं 38। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि देखिए सबसे सफल कप्तान है ये, सबसे सफल विकेट कीपर कप्तान, विकेट कीपर, विकेट कीपर कप्तान और सबसे ज़्यादा विकेट कीपिंग इन्होंने करी है, मतलब विकेट चटकाए हैं, स्टाम्प किए हैं सबसे ज़्यादा और सबसे तेज़ गति से भी इन्होंने किया है। वनडे क्रिकेट की अगर हम बात करें तो देखिए कैप नंबर दो सौ, सॉरी, एक सौ अट्ठावन से इन्होंने पदार्पण किया। 23 दिसंबर 2004 को पहला इन्होंने अपना वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट खेला है और किस टीम के खिलाफ खेला है, बांग्लादेश के खिलाफ खेला है। मैच इन्होंने खेले हैं 341 और यहाँ पर रन इन्होंने बनाए हैं 10,500 रन बनाए। तो देखिए ये थोड़ा सा गलत है, 10,500 नहीं होगा, ये होगा 10,773 रन, ठीक है, 10,500 नहीं है, ठीक है, वो पहले लिख दिया था मैंने तो इस मारे गलत है वो लिखा हुआ है। 10,773 इन्होंने रन बनाए हैं और मैच भी इनके यहाँ पर कितने हैं, 350 मैच खेले इन्होंने, ठीक है, तो ये भी थोड़ा सा गलत हो गया यहाँ पर। अब हम बात करते हैं यहाँ पर देखिए इन्होंने शतक कितने लगाए, तो देखिए अभी तक के इन्होंने वनडे क्रिकेट में कुल 10 शतक लगाए। अर्धशतक की संख्या ये है 73, ये भी 73 है, ठीक है, अर्धशतकों की संख्या कितनी है, 73 है। और इनका उच्च स्कोर है एक सौ तिरासी, एक सौ तिरासी रन का एक सबसे बेस्ट स्कोर है। इन्होंने कैच पकड़े वनडे क्रिकेट में 314 और स्टंप किए हैं 120, मतलब 120 यहाँ पर क्या करें हैं, स्टंप, मतलब पीछे से विकेट चटकाए हैं, विकेट कीपिंग करते हुए इन्होंने विकेट चटकाए हैं।
आखिरी मैच की अगर हम बात करें तो ये बहुत ही यादगार मैच है इनके लिए। 9 जुलाई की बात है, 9 जुलाई 2019, और मतलब मैं क्या कहूँ, मुझे खुद याद करते वक्त बहुत ही बुरा लगता है उस मैच के बारे में। New Zealand के खिलाफ खेला गया ये मैच था जिसमें ये रन आउट हुए थे। और वैसे तो देखा जाए तो Mahendra Singh Dhoni को मतलब रनिंग लेते वक्त ज़्यादा समय नहीं लगता था, पर ये पहली बार ऐसा हुआ था कि वो रन आउट हुए। और मतलब बहुत ही मतलब क्या बताऊँ, मैं खुद नहीं कह पा रहा हूँ, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा बेकार नज़ारा था। वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल चल रहा था और Mahendra Singh Dhoni क्या हो गए थे, रन आउट हो गए थे और बहुत ही बुरी तरीके से इंडिया की जो उम्मीदें थीं वो उनसे लगी हुई थी और वहाँ पर वो उम्मीदें टूट गई। और यही मैच Mahendra Singh Dhoni के लिए आखिरी मैच रहा, मतलब वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट का आखिरी मैच था Mahendra Singh Dhoni के लिए। अब बात करते हैं यहाँ पर हम टी ट्वेंटी की। तो देखिए टी ट्वेंटी में इन्होंने पदार्पण किया कैप नंबर दो से। एक दिसंबर 2006 को इन्होंने अपना टी ट्वेंटी करियर का पहला मैच खेला जो कि दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ था। इसके बाद इन्होंने कई सारे मैच खेले और कुल टी ट्वेंटी में इनके द्वारा अंठानवे मैच खेले गए, जिसमें इन्होंने सोलह सोलह सौ सत्रह रन बनाए। इसमें अर्धशतकों की संख्या दो है, उच्च स्कोर इनका छप्पन है और कैच इन्होंने पकड़े हैं एक सौ उनसठ और स्टाम्प लिए हैं अठहत्तर। ये देखिए टी ट्वेंटी क्रिकेट की बात कर रहा हूँ। अगर हम बात करें अंतिम टी ट्वेंटी क्रिकेट की तो ये खेला गया था सत्ताईस फरवरी को। देखिए ठीक 2019 में खेला गया सत्ताईस फरवरी को 2019 में, और खेला गया है ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। किसके खिलाफ खेला गया है? ऑस्ट्रेलिया। ये देखिए ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। तो 27 सितंबर 2019 को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इन्होंने अपना टी ट्वेंटी क्रिकेट का आखिरी मैच खेला। अब थोड़ी सी यहाँ पर बात करते हैं, अगर हम इनकी क्रिकेट में भूमिका की बात करें तो सबको पता है, कुछ बताने वाला नहीं है। विकेट कीपर बल्लेबाज थे, बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाज थे। एक दिवसीय क्रिकेट में जो इनकी टी शर्ट रहती थी वो सात नंबर जर्सी थी, और इस जर्सी को अब जो हमारे दिनेश कार्तिक हैं, ये भी विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, इन्होंने Retirement मतलब Retirement करने की बात करी है इस जर्सी को, मतलब ये जर्सी अब किसी और को ना दी जाए। तो मेरी भी यही राय है, मैं उनके साथ बिल्कुल सहमत हूँ कि हाँ इस जर्सी को रिटायर्ड कर देना चाहिए, क्योंकि Mahendra Singh Dhoni के ऐसे कप्तान थे जिन्होंने तीनों ट्रॉफियों को जीता था, भारत के लिए वर्ल्ड कप लेके आए थे दोबारा। अब हम इनकी घरेलू टीमों की अगर हम बात करें तो देखिए बिहार में, बिहार से ही खेले हुए, बिहार की टीम में थे 1990 से 2000 और 3 से 4 के बीच में रहे हैं। झारखंड की टीम में ये 2004 से वर्तमान तक के रहे हैं। चेन्नई सुपर किंग में देखिए क्या रहा है, चेन्नई सुपर किंग में दो, 2008 से इन्होंने चेन्नई सुपर किंग के लिए खेला और 2015 तक के, जब चेन्नई किंग विवादों में घिर गई थी उसके बाद इस पर दो साल के लिए बैन लग गया था चेन्नई किंग चेन्नई किंग पे, चेन्नई सुपर किंग पे। तो उस वक्त यहाँ पर इनको ये टीम छोड़नी पड़ गई थी और दूसरी टीम बनी थी उस वक्त नई राइजिंग पुणे सुपर जायंट, और उसमें उन्होंने दो बार क्या खेला था, मैच खेला था। और पहले जो साल खेला था 2016 में जो खेला था उसमें इन्होंने बतौर कप्तान के रूप में भूमिका निभाई थी, जबकि 2017 में ये कप्तान नहीं थे उस वक्त स्टीवन स्मिथ, ठीक है, स्मिथ जो ऑस्ट्रेलिया के कप्तान हैं, उनको कप्तानी दे दी गई थी। चेन्नई सुपर किंग की अगर हम बात करें तो देखिए चेन्नई सुपर किंग का दोबारा से क्या हुआ, पदार्पण हुआ, मतलब 2008 से 2015 तक की ये खेली, फिर उसका दो साल के बैन लगा, फिर 2018 में दोबारा आई और उस वक्त क्या हुआ था, फिर से मतलब Mahendra Singh Dhoni को इसमें कप्तान बनाया गया और वो वापसी करते हुए Mahendra Singh Dhoni ने फिर से चेन्नई सुपर किंग को चैंपियन बनवाया था आईपीएल में 2018 में। तो सबसे ज़्यादा जो सफल टीम रही है वो दो ही हैं आईपीएल में, एक चेन्नई सुपर किंग और दूसरी है मुंबई इंडियंस। तो दो टीमें हैं, यही याद रखिए, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, आगे हम बात करते हैं कुछ फैक्ट की, Mahendra Singh Dhoni से रिलेटेड कुछ फैक्ट जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। 2008 में ICC one day player of the year award से इनको सम्मानित किया गया। ये प्रथम भारतीय खिलाड़ी थे, इससे पहले किसी भी भारतीय खिलाड़ी को ये अवार्ड नहीं दिया गया था। 2009 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया। भारत के चौथे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पाने वाले Mahendra Singh Dhoni बने, मतलब इनको कौन सा पुरस्कार दिया गया, पद्मश्री पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया 2009 में। तो याद रखिए ये सब इंपॉर्टेंट है। 2009 में ही विजडन के ड्रीम टीम के प्रथम बार कप्तान का दर्जा दिया गया, मतलब ये कप्तान भी बने, ड्रीम टीम के कप्तान भी बने हैं, आईसीसी इसको जारी करती है, ठीक है। फिर उसके बाद है Mahendra Singh Dhoni की कप्तानी में भारत ने 28 साल बाद दोबारा एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप को जीता था। तो देखिए 28 साल बाद, इससे पहले हमने कब जीता था, उन्नीस सौ तिरासी में वर्ल्ड कप जीता था कपिल देव के नेतृत्व में। कपिल देव उस समय क्या थे, भारतीय टीम के कप्तान थे। उन्नीस सौ तिरासी के बाद 28 साल बाद 2011 में हमने क्या करा है, इंटरनेशनल क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता था। और इससे पहले 2007 में भी हमने जीता था, पर वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप था, तो ये याद रखिएगा। 2013 में Mahendra Singh Dhoni की कप्तानी में भारत ने पहली बार चैंपियन ट्रॉफी भी जीती। तो देखिए चैंपियंस ट्रॉफी भारत ने अभी तक एक भी बार नहीं जीती थी और 2013 में Mahendra Singh Dhoni के नेतृत्व में हमने क्या करा है, चैंपियंस ट्रॉफी को भी जीता है। धोनी दुनिया के पहले कप्तान हैं जिनके पास आईसीसी के सभी कप हैं, मतलब इन्होंने आईसीसी से जो भी मतलब श्रृंखला कराती है आईसीसी के, उनके पास सभी कप है। तो इसमें सबसे पहले तो देखिए इन्होंने कौन सा जीता है, 2007 में ICC twenty T twenty world cup को जीता था, ये साउथ अफ्रीका में हुआ था, ठीक है। और फिर वनडे वर्ल्ड कप इन्होंने जीता 2011 में, वो रात मुझे नहीं भूलती है, बहुत ही अच्छा दिन था, बहुत ही मतलब एक लोग उत्साह में थे 2011 में। और ये मैच इंडिया में हुआ था, इंडिया में मुंबई में इसका फाइनल खेला गया था। चैंपियंस ट्रॉफी 2013 इसको इंग्लैंड में जीता था और इंग्लैंड बाकायदा इंग्लैंड को हराया भी था इस मैच में फाइनल में, और काफ़ी मतलब पहली बार हमने चैंपियंस ट्रॉफी को जीता था। MS Dhoni की कप्तानी में पहली बार भारत ने सभी ग्रुप मैच वर्ल्ड कप में जीते, मतलब पहली बार ऐसा हुआ था। देखिए 2011 में हमने फाइनल जीता और उसके बाद जब 2015 का वर्ल्ड कप हुआ तो उसमें एक भी ऐसा मैच नहीं था जो हम हारे, और कहाँ पर हारे थे, हम सेमीफाइनल में आके हार गए थे। तो लगातार ग्रुप मैच जीतने वाले पहले कप्तान कौन बने हैं, Mahendra Singh Dhoni बने हैं। भारत के पहले ऐसे कप्तान जिन्होंने 100 वनडे मैच जिताए हों, मतलब एकमात्र ऐसे कप्तान जिन्होंने भारत को 100 वनडे मैच जिताए हैं। MS dhoni ने 4 जनवरी 2017 को भारतीय एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय और टी ट्वेंटी टीम की कप्तानी छोड़ी। तो देखिए यहाँ पर इन्होंने एक दिवसीय मतलब वनडे नेशनल और टी ट्वेंटी की कप्तानी कब छोड़ी है? 4 जनवरी 2017 को इन्होंने कप्तानी छोड़ दी है। इसके बाद अब यहाँ पर थोड़ी सी इनके प्रशंसक कौन थे ये भी हम बता देते हैं। देखिए यहाँ पर इनके प्रशंसक की अगर बात करें तो देखिए एडम गिलक्रिस्ट, ये ऑस्ट्रेलिया के थे एडम गिलक्रिस्ट, और ये वहाँ पर कौन थे? विकेट कीपर बल्लेबाज थे ये भी, और इनके बहुत बड़े प्रशंसक रहे हैं Mahendra Singh dhoni. Mahendra singh dhoni को बैडमिंटन और फुटबॉल दोनों में बहुत रुचि थी, और बता दें कि फुटबॉल की टीम के गोलकीपर भी रह चुके हैं, और इनको मतलब क्रिकेट में कोई इंटरेस्ट भी नहीं था, बाद में जाके क्रिकेट खेलते हैं और वहाँ पर क्या होता है, इनको बहुत ही ज़्यादा सम्मान मिलता है क्रिकेट में। आप इसके लिए MS dhoni film को भी देख सकते हैं, मतलब इतनी जानकारी लेने के लिए आप MS dhoni film को भी देख सकते हैं, ठीक है। और उसमें भी बहुत ही फेवरेट मेरे हीरो रहे थे सुशांत सिंह राजपूत, ठीक है, उन्होंने इसका रोल निभाया था, तो आप इसको देखिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं आगे। 15 अगस्त 2020 को सोशल मीडिया के इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट के जरिए इंटरनेशनल क्रिकेट से अलविदा किसने कह दिया? Mahendra Singh dhoni के द्वारा कह दिया गया। और ये बहुत ही मतलब इनके फैंस के लिए बहुत ही उदासी वाली News थी और मेरे लिए भी उदासी वाली News थी। फ़िलहाल अब क्या करें, एक ना एक दिन तो ये आना ही था। और फ़िलहाल हम बहुत मिस करेंगे MS dhoni को, और हम चाहते हैं कि अब हमारे जो मतलब MS dhoni है उनको बाकायदा सम्मान के साथ मतलब इस देश में जाना जाए, मतलब क्योंकि देखिए कि कुछ लोग होते हैं ट्रोल करना शुरू कर देते हैं, फ़िलहाल ऐसा नहीं होना चाहिए। और कभी भी मतलब होता है कभी कोई क्रिकेटर चलता है कभी नहीं चलता है, पर MS dhoni मेरे लिए फ़िलहाल सबसे बेस्ट हैं। तो आज इस वीडियो को मैं यहीं रोकता हूँ, ठीक है, और अब मिलते हैं नए वीडियो के साथ कल। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।